भारत और बांग्लादेश के बीच में चल रहे चौथे टेस्ट मुकाबले में जहां भारत के नाम पे ये दिन नहीं रहा है, फिर भी पांचवें दिन भारत किस तरह से सकता है इस मुकाबले को जीत, उसके बारे में करेंगे बातचीत इस वीडियो में। और साथ ही में चौथे दिन में कहां कहां गलती की है भारतीय टीम ने, वो भी करेंगे डिस्कस। अंत तक बने रहिएगा हमारे साथ, Cricket In India के चैनल पर हैं आप। आज हमने देखा भारत और बांग्लादेश के बीच में चल रहे पहले टेस्ट के चौथे दिन पे जहां उम्मीदें जताई जा रही थी, बिल्कुल उसके विपरीत परफॉर्मेंस हुआ है। ऐसी उम्मीदें जताई जा रही थी कि भारत को जहां चौथे दिन में जीत के लिए मात्र 10 विकेटें चाहिए, दिन के दूसरे सत्र या हर हाल में तीसरे सत्र तक तो भारत इस मुकाबले को जीत कर खत्म कर देगा। लेकिन आज बांग्लादेश की टीम ने अच्छी बल्लेबाजी की है, जहां पूरे दिन में भारत को केवल मात्र छह विकेटें ही मिल पाई हैं। एक तरफ से पहला सेशन पूरी तरह से रहा बांग्लादेश के नाम, जहां दोनों सलामी बल्लेबाज शांतो और साथ ही में जाकिर हसन ने शानदार पारियां खेली। शांतो ने आज अपनी पारी में सतासठ रन बनाए हैं और दूसरी तरफ से इस मुकाबले में डेब्यू कर रहे जाकिर हसन ने शतकीय पारी खेली है। लेकिन जहां पहला सत्र बांग्लादेश के नाम रहा, भारत को एक भी विकेट नहीं मिला, तो दिन के बाकी दोनों सत्रों में भारतीय टीम ने काफी हद तक वापसी कर ली है। छह सफलताएं भारतीय टीम को दिन के आखिरी साठ ओवर्स में मिली हैं, जिसमें से तीन विकेट्स मिली हैं अक्षर पटेल को, एक एक विकेट अपने नाम पर किया रवि अश्विन, उमेश यादव और कुलदीप यादव ने। अब खेल के पांचवें दिन में भारतीय टीम को सिर्फ एक छोटा सा कार्य करना है, जो शायद जिस तरह से गेंदबाजी का ट्रैक कार्य कर रहा है, क्योंकि गेंदबाजों के लिए उतनी अनुकूल ये पिच अब है नहीं है, टर्न उतना आसानी से मिल नहीं पा रहा है स्पिनर्स को। भारत को पांचवें दिन में जहां नब्बे ओवर्स फेंके जाएंगे, वहां पर भारत को चार विकेट्स अपने नाम पर करनी है। अब यहां से देखने योग्य बात रहेगी कि खेल के पांचवें दिन को शुरू किस तरह से करेंगे दोनों बांग्लादेशी बल्लेबाज शाकिब अल हसन और मेहंदी हसन मिराज। क्या भारत को चार विकेटें आसानी से मिल जाएंगी या फिर उसके लिए करनी पड़ेगी जद्दोजहद भारत को, उसके ऊपर रहेंगी नजरें, क्योंकि वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के लिहाजे से ये जीत भारत के लिए बेहद आवश्यक है। क्या लगता है आपको, भारत जीतेगा या बांग्लादेश, या मुकाबला हो जाएगा ड्रॉ? दीजिए अपनी राय हमें कमेंट सेक्शंस में, और इस वीडियो को देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।